Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो 5 drawing exercises के बारे मैं रहने वाली है. इस वीडियो के अंदर मैं आपको drawing exercises share करूँआ. ये वीडियो specially मैंने उन लोगों के लिए बनाई है, जो या तो beginner है, या तो journey start कर चुके हैं, पर drawing के level पर आकर कहीं ना कहीं अटक जाते हैं. तो आज की वीडियो मैं आपको 5 ऐसी exercises बताऊँ जो मैं खुद भी practice करता हूँ. अगर आप भी practice करोगे, तो time के साथ आपको growth देखने को मिलेगी. मेरी सभी वीडियो काफी ज़्यादा informative होती है, और सभी वीडियो के अंदर मैं कुछ ना कुछ एजुकेटिव content प्रोवाइड करने ही कोईश करता हूँ. तो सभी वीडियो की तरह ये वीडियो भी काफी ज़्यादा informative रहने वाली है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like कर देना, चैनल को subscribe कर लेना, ताकि मुझे motivation मिलता रहे और ऐसी वीडियो बनाने के लिए. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आया हो, तो मेरी पुरानी वीडियो ज़रूर चैक आउट करना, आपको काफी ज़्यादा information मिलेगी. इस वीडियो को पुरा ध्यान से देखना, क्योंकि जो भी exercise में बताऊंगा, अगर आप उसको अच्छे से practice करते हो, तो ये 5 exercise आपको बहुत ज़्यादा help करने वाली है, और आपकी drawing को एक अलग level पर लेकर जा सकती है. तो अब हम अपना lecture कर सकते हैं, start and समझते हैं, 5 drawing exercises के बारे में. Okay, तो सबसे पहले हम अपना setup करेंगे ready, जैसा कि मैं पिछली वीडियो में भी share करता हूँ, setup is very important. तो जो आज हम exercise करने वाले हैं, उसके लिए setup का ready होना काफी important है, तो कुछ इस तरीके से आपको vertically place करना है अपने board को, अगर आपके आपका बोर्ड नहीं है तो आप दिवार पर भी लगा सकते हो setup अपना, and एक बड़े size का paper लेना है, जैसे कि यहाँ पे मैंने half imperial size का paper लिया और इसको कुछ इस तरीके से vertically place करना है, हाला कि थोड़ा सा tilted है, अगर थोड़ा सा tilted भी रहे तो भी चल जाएगा, पर ऐसे vertically होना चाहिए, आपकी आँखों के सामने होना चाहिए, basically कहने का मतलब भी है, यहाँ पर paper इतना important नहीं है, paper कोई भी सस्ता सा आप ले सकते हो, हम यहाँ पर newspaper का भी use कर सकते हैं, so exercise number one, straight lines, आपको इस paper पर straight line लगानी है, अब exercise का नाम तो straight line है, पर यहाँ पर इतना important नहीं है कि आप initially straight line पर ज़्यादा focus करो, time के साथ धीरे धीरे आपकी straight line बनना start हो जाएगी, पर उससे पहले क्या चीज़ important है, उससे पहले important है आपके हा हाथों का movement, बड़े size का paper लेने का मकसद ही यह है कि आपके हाथों की movement हो, आपके हाथ जितने ज्यादा stretch हो सकते हैं, उतने ज्यादा stretch हो, तो यहाँ पर आपको हाथों को नहीं मोड़ना है, जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ, हाथों को बिल्कुल straight, elbow को नहीं मोड़ना है basically, elbow बिल्कुल सीधी रहेगी हमारी, and आपको straight lines लगाने की कोशिश करनी है, initially आपको सिरफ कोशिश करनी है, ज्यादा focus straight line पे ना देके, ज्यादा focus हमको देना है hands की movement पर, पूरे paper के इस side से लेके, दूसरी side तक line लगानी है basically, अब यहीं पर हम एक दूसरे तरीके से भी line लग लगा सकते हैं, जैसे कि हमने अभी right to left लगाई lines, अब हम उपर से नीचे भी लगा सकते हैं line, इससे हमको vertically and horizontally दोनों line लगाने का benefit मिलता है, and hands की movement भी बढ़ती है, तो कुछ इस तरीके से उपर से लेके नीचे तक आपको पूरे paper को cover करना है, अगर आप newspaper यूज कर रहे हो, and मैं अपना कोई भी work start करने से पहले इस exercise को practice करता हूँ, so exercise number two, circles, हमको circles बनाने हैं, तो जैसा कि हमने straight line बनाई थी, वैसे हम circle बनाएंगे, पूरे paper को cover करेंगे हम, यहाँ पे जितना ज्यादा बड़ा circle आप बना सकते हो, कोशिश करनी है, उतना ज्यादा बड़ा circle बनाओ कोशिश यह करनी है कि पूरा paper cover हो सके, जितना भी size है आपके paper का, उस पे पूरा एक circle बहुत बड़ा circle आ सके, दूसरी चीज यह भी है कि यहाँ पे grip का भी आपको ध्यान दे रहा है, मैं यहाँ पे overhand grip यूज कर रहा हूँ, जो की कुछ इस तरीके की दिखती है, overhand grip का मतल है आप pencil के ऊपर हाथ रखते हो, और कुछ इस तरीके से practice करते हो, तो इस grip को देख लो, यह grip भी काफी जदा important है, और दूसरी grip हमारी tripod grip होती है, जो की कुछ इस तरीके की दिखती है, यह वही grip है जो हम normally use करते हैं, अब इस grip से try नहीं करना है, जो पहली exercise थी वो भी इस grip से नहीं करने हैं आपको, आपको use करनी है over hand grip, यहाँ पे मैं करके भी दिखा रहा हूँ, आप ध्यान से देखो, बड़े आराम से मैं दिखा रहा हूँ किस तरीके की grip लगती है यह, और कुछ इस तरीके से यहाँ पे circles बनाना है आपको, इस exercise को करते time exercise से ज़्यादा important other activities है, यह ना हो कि ऊपर लगा दिया, बिल्कुल नीचे लगा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए, so यह exercise basically आपके hands का flow बढ़ाती है, hands की movement, hands जितना ज़्यादा stretch होगा, उतना ज़्यादा अच्छा result निकल के आएगा future drawings में, and circle को आप दोनों direction में practice कर सकते हो, clockwise and anti-clockwise, इसलिए मैं बो रीके से बैठे हो, कैसे काम कर रहे हो, वो ज़्यादा important है, तो यहाँ पे मैंने अपने board को रख लिया है, 45 degree पे, कुछ नीचे एक जुगार लगा के 45 degree पे रखा, and मैं अपनी छोटी notebook निकाल लेता हूँ, एक pencil हम को चाहिए होगी, इस exercise को करने के लिए, and अब हम start करते है So, यह exercise काफी ज़्यादा important है, इस exercise का नाम है, simplification, इस exercise के बारे मैं अपनी काफी सारी वीडियो में बात करता रहता हूँ, आज मैं आपको बताऊँगा, मैं कैसे practice करता हूँ इसको So, यहाँ पे reference आपके सामने है, अब इस reference को हमको simplify करना है, details ignore करेंगे, just मैं यहाँ पे देखो क्या कर रहा हूँ, मैं कुछ lines के तुरूना, इस subject को simplify करके देख रहा हूँ इस access को करने के लिए आपको hardly 10-15 minutes लगेगी, पर उस 10-15 minutes के अंदर आप इतना कुछ सीख जाओगे न, जिसकी कोई हद नहीं है, आपको काफी कुछ पता चलेगा एक subject के बारे में, एक subject को study करने के लिए सबसे best तरीका है यह, आपको detail ignore करनी है, simplify करना है, और देखो बड़ सो कुछ इस तरीके से subject को simplify किया जाता है, अब इस exercise के अंदर आपकी जो चीज improve हो रही है, वो है आपकी observation, okay, observation काफी ज़्यादा important होती है अच्छी drawing बनाने के लिए, अगर आपकी observation अच्छी नहीं है, तो एक अच्छी drawing बनाना मुश्किल है, तो यहाँ पे हम अपनी observation को improve क कर रहे हैं, चीजों को observe कैसे करते हैं, चीजों को simplify कैसे करते हैं, वो चीज़ सीख रहे हैं, तो यहाँ पे एक और still life पे काम कर रहे हैं, एक bottle है, तीन यहाँ पे कुछ नीमू रखे हुए side में, ठीक है, तो इसको भी मैं simplify करूँ, अब नीमू के लिए मैं straight line लगा सकता था पर मुझे लगा कि circles में थोड़ा ज्यादा simplify हो जाएगा, तो यहाँ पे मैंने circle का use किया, यहीं से निकल के आता है हमारा point number 2, आपको simplified shapes का use करना है, जैसे कि हमारा circle हो गया, lines होगी, basically दो का use करता हूँ मैं, एक हमारा circle, एक हमारा lines, bottle के लिए मैंने यहाँ पे lines का use किया, ज जो निम्बू रखे हो हैं यहाँ पे, उसको मैंने circle में divide किया, यह दो shapes, mostly आप सभी जगह पर apply कर सकते हो, इन दो shapes से एक subject को simplify करना काफी असान है, and details में नहीं जाना है, बिल्कुल भी ऐसे बिल्कुल एक कर्व आप बना रहे हो, highlight दे रहे हो, यह हमारा मक्सद नहीं है, हम को drawing improve करनी है, हमको observation improve करनी है, okay, so let's take another example, यहाँ पर मैं एक और example ले रहाँ, एक different सी shape है, यहाँ पर एक bottle की, okay, so यह पूरी still life थी, पर इस पूरी still life है, मैंने सिरफ इस subject पर focus किया, and इस subject को कैसे मैं simplify कर रहा हूँ, वो आप देखो, ठीक है, कुछ straight line में मैंने divide किया, एक bottle की जो neck है, उसको, and जो नीचे का, जो इसकी body है, okay, इसको मैंने देखो कैसे simple, कुछ straight line में divide कर दिया, okay, यही चीज़ सीखनी है, यही चीज़ मेंने success है, इसके अंदर, बहुती ज़्यादा easy है, बहुती ज़्यादा असान है मतलब करना, और इसी लिए beginner समझते हैं कि यार क्य ही हो जाएगा इससे, कितना ही improve हो जाएगा, पर believe me, अगर आप इसको regularly practice कर रहे हो, तो आपको देखना आ जाएगा, और एक artist को अगर देखना आ गया, तो draw करना बहुत अथान हो जाता है, एक artist के लिए पहली stage ही observe करना होता है, मतलब चीजों को देखते कैसे हैं, वो सबसे important है, सभी को लगता है कि draw करना important है, जितनी ज़्यादा realistic practice करेंगे, उतना ज़्यादा improve होगा, पर ऐसा नहीं है, आपको देखना सीखना है, जितना ज़्यादा आप अच्छे जह देख पारे हो ना subject को, जितना ज़्यादा आप simplify कर पारे हो, उतना subject आपके लिए असान हो र करना है कि starting में portrait पर लगजो बनाने, आप कुछ simple सीजे लो, still life लो, कोई bird की reference ले सकते हो, exercise number 4, ये exercise काफी ज़्यादा interesting है, काफी सार लोगों को पसंद आने वाली है, आप कहीं पे भी कैसे भी exercise को practice कर सकते हो, पहले बात तो ये भी है कि इसका नाम ही काफी ज़्यादा interesting है, copy your drawings, अब इससे हम क्या सिखते हैं, कि अपनी drawing को copy करें बार बार, काफी हद तक ऐसा है, और काफी हद तक ऐसा नहीं भी है, पहले हम इस exercise को समझते है, करना है कि फिर बाद की बाते करेंगे, so यहाँ पे आपको कोई भी random shape बनानी है, start with easy, कोई भी shape बनाओ, अब उसी shape को copy क करना है कि यह क्या मैं इस shape को बना सकता हूं paper पे दोबारा, exact, यह कोईश करने हैं इसमें हमको, यहाँ पर आप needable eraser का भी use कर सकते हो, जिससे कि आप बार बार erase करके, अपने गलतियों को improve कर सकते हो, okay, time low अपना पूरा अच्छे से time लेकर observe करो, देखो, कहां गलतिया हुई कहां गलतिया नहीं हो रही है, चीजे कैसे जा रही है, यह सबसे ज़्यादा important है, इस exercise को आप कहीं पे भी कर सकते हो, चाहे आप एक housewife हो, चाहे आप एक student हो, है ना, कहीं पे भी बैठे हो, अपने office में बैठे हो, कोई free time मिल रहा है, lunch break में, कोई भी copy अपना pen निकालो, pen से भी की जा सकती है, yes, कोई भी copy अपना pen निकालो, उससे हो जाओ start, एक shape बनाओ, कोई भी shape, यहाँ पे अब मैं दूसरी shape ले रहा हूँ, थोड़ी सी lines लिये है मैंने, तो easy है, comparatively उपर वाली से, ठीक है, इस तरीके से आप easy से start कर सकते हो, and यह exercise दिखती easy है, आपको दिखने बता लगेगा, कितनी ज़्यादा difficulties आती हैं इसको बनाने में, दूसरी बात, जैसे आप कोई difficult shape लोगे, तो difficulty होर बढ़ जाएगी, अब यहाँ पे मैं difficult shape बना के दिखाता हूँ आपको, अब कोई भी shape ले सकते हो, ठीक है, जिसमें circles, line, आप include कर सकते हो, यहाँ पे मैं दोन सा easy है, अब इसमें angle आ गए, size आ गया, क्या size है, कहाँ पे circle start हो रहा है, कहाँ पे circle खतम हो रहा है, यह काफी सारे questions आपको अपने आप से पूछने हैं, अपने आपको यह answer करना है आपको, कि यह circle इतने आएगा, जो इसका size है, यह इतना बड़ा रहेगा, ओके, आप थोड exercise को करते हैं, अब बहुत सारी चीजें नहीं सीखोगे, and also, यह exercise आपको future growth में काफी help करेगी, जब कोई भी आप drawing करने बैठोगे, freehand कोई भी चीज बना रहे हो, तो आपको इस exercise का ख्याल आएगा, कि वहाँ पे कैसे judgment की थी मैंने, मैंने कहाँ से क्या चीज का measurement लिया था, कैसे मेरा दिमाग चल रहा था ना, वो चीजें आपको काफी ज़्यादा help करेगी, so let's move on to our last exercise, exercise number 5, इसके अंदर हम करने वाले हैं, small drawings, जैसे कि पिछली वीडियो मैंने आपको sketching करके दिखाई थी, अब यहाँ पे हम drawing करेंगे, drawing and sketching के अंदर जिन लोगों को difference नहीं पता वो आई बटन में check करना, मैंने link दिया है उस वीडियो का, आप जाके check out जरूर करना, यहाँ पर हम small drawing करेंगे, drawing के अंदर ना, हर एक चीज को accurate बनाना important है, okay, तो यहाँ पे वो चीज काफे ज़्यदा important है, and यहाँ पे हम needable eraser का use करेंगे, और अपना time लेंगे, बनाने के ल starting में, उससे क्या होगा, आपका confidence बढ़ेगा, आपको समझ में आएगा कि करना कैसे है, कैसे की जाती है, and यह small drawings है, तो इसमें आपको ज़्यादा बड़े paper की जुर्त नहीं है, and कम time के अंदर आप result निकाल सकते हो, and यहाँ पे मैं दुबारा वो चीज रिपीट करूँगा एक-एक detail में जाने की जुर्त नहीं है, हलाकि मैं जुरूर जाऊंगा, यहाँ पर एकदम accurate बनाने की कोईश करूँगा, यहाँ पर एक-एक details, जैसे की light shadow कहा है, एक-एक curve कैसा दिख रहा है, वो इतना deep में जाने की initially जुर्त नहीं है, हमको अपनी observation strong करनी है, आपको overall still life को ज़्यादा दियान देते हैं, अगर मैं detail बोल रहा हूँ ना, तो मैं shading की बात कर रहा हूँ, सभी का मन करता है shade करने का, कि चलो फटा-फट से dark light कर देते हैं, इसके अंदर बहुत ज़्यदा अच्छा दिखेगा, आपको सिरफ अपने drawing के भरोसे आपको इसको अच्छा बन ठीक है, तो ये कुछ exercises है ना, जो आपको actual में help करती हैं, बजाए कि आप other videos पर जाओ, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा है यहाँ पर, बिगिनर काफी ज़्यादा उन चीजों से attract हो जाते हैं, कहीं पर realism देखा, realistic portrait बनाना है, okay, realistic shading करनी है, smooth shading करनी है, यहाँ पे ना, काफी ज देखता है, और वो जी try करता है, और वहीं पर base बिगड जाता है, उसका सारा focus कहा होता है, shade करने पर, क्या लगता है कि shading से ना, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, एक बार shading कर ली, बहुत अच्छी shading हमको आ गई, हमको एकदम smooth shading करनी आ गई, तो किसी का भी face बन जाएगा, कि ये mindset हो जाता है बाद में, पर believe me, ऐसा कुछ भी नहीं है, mindset is all about drawing, आपको drawing पे सबसे ज़्यादा focus करना है, एक artist के लिए drawing बहुत ज़्यादा important होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप drawing अच्छी नहीं कर पारे, तो उसके ओपर कितनी layer लगा लो shading की, वो अच्छी नहीं दिखेग वहाँ पर आपको दिखेगा कि किस तरीके से मैं भी काम करता था, और धीरे-धीरे मेरे को पता लगने लगा कि ये चीज़े एक long term में मुझे help नहीं करेगी, इसलिए मैंने इनको leave किया, और drawing पर focus किया, तो इसलिए मैं drawing fundamentals पर काफी बात करता हूँ, और ये वीडियो भी drawing fundamentals series का part है, जिन लोगों बिल्कुल starting से beginning से drawing को सीखना है, वो इस वीडियो को जरूर देखो, और follow करो, देखने से काम नहीं चलेगा, अब जितने ज़्यादा आप प्रेक्टिस करोगे, उतना ज़्यादा आपका अच्छा होगा, उतना ज़्यादा आपका improve होने वाला है, यह ठीक है, अंगूर इसके उपर रखे है, उनकी height कितनी है, यह चीजों पर तोड़ा ज़्यादा focus था, and मैं भी यही बोलूँ आपको कि इन चीजों पर ज़्यादा focus रखो, क्योंकि अगर यह चीज़ सही बैठेंगी, तो automatically आपकी still life अच्छी लगेगी, अगर आप इन करना हूँ है यहाँ पर, and हलकी हलकी आप दे सकते हो, जहाँ पर dark आपको दिख रहा है, जहाँ पर light दिख रहा है, पर इतना ज़्यादा भी उस पर अभी के लिए गोर नहीं करना, क्योंकि कर तो हम drawing exercise रहे हैं, यहाँ पर drawing को समझ रहे हैं, इसके आज़ पास आप एक box बन fundamentals लिखना है, वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कर देना, चैनल को subscribe कर लेना, ताकि future में ऐसा content मिस ना हो आपसे, तो आज की इस वीडियो में सिरफ इतना ही, thank you so much for watching guys, मैं आपसे मिलता हूँ बहुत जल्द next वीडियो में